Hello friends, welcome to my channel daawatedost और मैं हूं शशि और आज आप सबके लिए लेकर आई हूं एक देसी स्टाइल की सब्जी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए जो मैं प्रिपरेशन किया है, तो यहाँ पे जो है आप बैगन जो है कोई भी तरह का बैगन जो है आप ले सकते हैं। तो बैगन को मैंने डंठल के साथ ही काट लिया है। आलू एक दो आलू छील के काट लिए हैं, दो टमाटर बिल्कुल रेड वाले जो है टमाटर काट के रख लिए हैं और प्याज को जो है इस तरह से स्लिट करके जो है काट के तैयार कर लिया है। साथ ही साथ जो है यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, हरी मिर्च जो है आप अपने स्वाद अनुसार जो है डाल सकते हैं। तो इस तरह से हमने तैयार किया और इसके साथ ही जो है मेन है ये है Mangrauri इसे बोलते हैं हम लोग अपनी भाषा में जो है Adauri बोलते हैं और अलग-अलग दालों का ये मिश्रण से जो है तैयार किया जाता है, दालों से तैयार किया जाता है। तो कभी मौका मिलेगा तो मैं ज़रूर जो है इसकी रेसिपी आप सबके साथ शेयर करूंगी। और ये खासकर जो है बारिश के सीज़न में जो है बहुत लोग सुखौटा और Adauri वगैरह उससे पहले ही तैयार करके रख लेते हैं, ताकि बारिश के सीज़न आने से पहले जो है उसमें सीज़न काफ़ी सब्जियां महंगे हो जाती हैं, उस वक्त जो है ये सब चीज़ों का जो है यूज़ करके जो है पहले बनाया जाता था और स्टोर करके काफ़ी सालों तक रखा जाता था। इसकी सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट होती है। तो यहाँ पे पैन है, पैन के अंदर मैंने मस्टर्ड ऑयल ले रखा है और उसके अंदर जो है Adauri जो है हम थोड़ा सा भुनेंगे और इतना ज़्यादा नहीं भुनना है, दो से तीन मिनट भुनना है, जो थोड़ा सा हल्का सा ब्राउनिश जैसे हो जाएगा। तो Adauri जो है हमारा भुन चुका है, उसे निकाल लेंगे और उसी पैन में हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और साथ ही जो है यहाँ पे पंचफोरन डाला है। पंचफोरन जो पांच मसालों का एक मिश्रण होता है जिसमें जीरा होता है, सौंफ होता है और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और इसके साथ ही जो है एक प्याज है, वो प्याज डालेंगे। प्याज को जो है हल्का सा जो है हमें एक से दो मिनट थोड़ा सा हम भुनेंगे और प्याज जैसे ही भुनता है उसके साथ ही साथ जो है हम आलू जो कट करके रखे हैं, तैयार करके जो रखा है आलू, आलू भी इसके साथ ही हम डाल देंगे ताकि जो है आलू के और प्याज दोनों साथ ही साथ जो है थोड़ा सा भुनता रहेगा। इससे क्या होता है कि काफ़ी अच्छा आलू थोड़ा सा अच्छे से भुन भी जाता है, एक हल्का सा अच्छा टेक्सचर भी आता है। तो आलू और प्याज को जो है हम साथ ही साथ जो है भून लेंगे और आलू और प्याज जो है ये भुनता रहेगा तब तक हम जो है मसाले तैयार कर लेंगे। तो मसाले के लिए जो है यहाँ पे जो है धनिया, काली मिर्च, जीरा, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, इन सबको जो है हम अच्छे से जो है एक पेस्ट बना लेंगे, तैयार कर लेंगे, अच्छे से मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। और यहाँ पे देखिए आलू और प्याज जो है अच्छे से भुन चुका है। तो यहाँ पे जो है दो टमाटर जो काफ़ी रेड टमाटर थे, काफ़ी अच्छे टमाटर थे, बिल्कुल फ्रेश। तो यहाँ पे दो टमाटर को बिल्कुल चॉप करके हमने डाल लिया और टमाटर डालने के साथ ही जो है हम नमक भी डाल देंगे ताकि टमाटर को सॉफ्ट होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगे और आलू और टमाटर जो है काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाए, काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाए। तो इसे जो है ढक के जो है दो तीन मिनट जो है इस प्रोसेस को लगेगा। तो दो तीन मिनट में जो है ये देखिए इस तरह से जो है टमाटर जो है काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है और काफ़ी हद तक आलू भी जो है पक चुका है।
क्योंकि जो ग्रेवी जो तैयार होगी सब्ज़ी की वो टमाटर से ही ज़्यादा ग्रेवी अच्छी तैयार होगी तो इसलिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट होना चाहिए, मिक्स होना चाहिए। और मसाले जो हमने पीस के रखे थे वो मसाले भी साथ ही साथ जो है हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे जो है हम अच्छे से चलाएँगे और करीब तीन चार मिनट जो है भूनेंगे ताकि मसाले से बिल्कुल जो है तेल निकलना शुरू हो जाता है, दिखता है वो काफ़ी चिकना हो जाता है और उसकी जो स्मेल खुशबू आने लगती है। तो इस तरह से जो है मसाले तीन चार मिनट में जो है ये भुन के जो है तैयार हो जाते हैं। अच्छे से दबाते हुए टमाटर को जो है हमें मसालों को जो है चला लेना है ताकि बिल्कुल जो है इसको गुठलियाँ ना दिखे और अच्छे से जो है इसको चलाते हुए जो है मसाले को हम भून लेंगे। मसालों को भूनने के बाद जो है बैगन जो है हम लास्ट में ऐड किया है क्योंकि बैगन को ज़्यादा पकने में समय नहीं लगता है तो इसीलिए बैगन को जो है मसाले भुनने के बाद बैगन को डालेंगे। और बैगन को आप देखिए मैंने डंठल के साथ ही जो है काट लिया है। तो इससे सब्ज़ी क्या होता है कि इसे चूस के खाने में मतलब अच्छा एक फ्लेवर आता है अच्छा लगता है। तो इसलिए मैंने डंठल के साथ ही और बिल्कुल गाँव में जो है इसी तरह से जो है बनाते हैं Adauri की सब्ज़ी, आलू बैंगन की सब्ज़ी। तो Adauri से जो है इसका स्वाद और दुगुना हो जाता है, बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन जाता है आलू बैंगन के साथ Adauri का। तो यहाँ पे जो है ढक ढक के जो है अभी दो तीन मिनट मसालों के साथ जो है बैगन को आलू को सॉफ्ट कर लेंगे। और देखिए काफ़ी हद तक जो है सॉफ्ट हो चुका है आलू और बैगन जो है पूरी अच्छे से ये पक चुके हैं, भून चुके हैं मसालों के साथ। तो अब जो है Adauri हमने जो भून के रखा था तो यहाँ पे जो है सबसे पहले गरम मसाला हम डालेंगे थोड़ा सा। गरम मसाला डालने के साथ जो Adauri जो हमने भून के रखा था वो इसके अंदर डालेंगे। गरम मसाला ऑप्शनल है, अगर आपको चाहे तो डालें, अगर नहीं है तो नहीं डालने की ज़रूरत है। अब Adauri क्या है, आजकल रेडीमेड, ये Adauri जो है रेडीमेड वाला है तो इसे, इसको क्या है पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, तो इसे हम ज़्यादा दिन, ज़्यादा देर तक जो है कुक नहीं करेंगे, तो थोड़ा सा पानी डालेंगे और सिर्फ दो तीन मिनट में ही जो है इसे हम जो है ये पक जाता है, अच्छे से सॉफ्ट हो जाता है। तो इसको चला के जो है हमें अच्छे से ढक देना है और ढक के ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो से तीन मिनट जो है इसे पका लेना है। और इस तरह से देखिए बिल्कुल जो है सब्ज़ी जो है आलू भी सॉफ्ट हो चुका है और साथ ही साथ जो बैगन है वो भी सॉफ्ट हो चुका है। और बड़ी जो हमने इसके अंदर डाला था Adauri, Mangrauri जिसे बहुत लोग बोलते हैं, तो ये भी जो है ये भी सॉफ्ट हो चुका है। तो अब जो है इसके ऊपर हम थोड़ा सा जो है इसमें धनिया पत्ते जो है हरे फ्रेश धनिया पत्ते का यूज़ करेंगे। तो सब्जी जो ये लाजवाब तैयार हुई है। ये पराठे, पूड़ी, इवन दाल की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, आप सब्जी चावल जो है आराम से टेस्टी से खा सकते हैं। तो I hope guys कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आने पर चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलिएगा। Thanks for watching, stay safe, stay happy.